Hello friends, आज की इस वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी maida ki barfi की रेसिपी। ये बहुत ही इंस्टेंट बन जाएगी। जब भी आपका मन हो मीठा खाने का, आप इसे ज़रूर बना, आप चाहें तो इसे फेस्टिवल्स में बना सकते हैं, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और बिना मावा बिना खोया के ये बन जाएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बर्फी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है। इसमें अब हम डाल देते हैं टू टेबल स्पून घी। फ्लेम को लो रखना है। अब हम इसमें डाल देते हैं मैदा। मैदे को हमें क्योंकि अच्छे से भूनना है तो ये हमारा दो कप मैदा है। मैदे को मैंने अच्छे से छान लिया है। आप भी जब भी बर्फी बनाएं मैदे को अच्छे से छान कर यूज करें, उससे एकदम फाइन मैदा रहेगा तो बर्फी बहुत अच्छी सेट होगी। अब हमें इसकी अच्छे से भुनाई कर लेनी है। आपको मैदा भूनते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। ये हल्का सा भून जाए, इससे हल्की खुशबू आने लगे, बस हमें उतना ही इसे भूनना है। लेकिन अगर इसका कलर चेंज हो गया तो बर्फी जो आप बनाएंगे वो दिखने में अच्छी नहीं लगेगी, थोड़ी डार्क कलर की हो जाएगी। इसीलिए लो फ्लेम पर हम इसे भूनेंगे। इसे भूनने में हमें करीबन छः से सात मिनट लग जाएंगे। तो इसे भून लेते हैं। मैंने मैदे को बिल्कुल अच्छे से भून लिया है, इससे हल्की खुशबू आने लगी है। अब इसमें डाल देते हैं डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बुरादा। ये टू टेबल स्पून है, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आ जाएगा बर्फी में। इसे भी हम हल्का सा भून लेते हैं। फ्लेम मैंने लो रखी है, लो फ्लेम पर ही हमें मैदा अच्छे से भूनना है। अब डाल देते हैं मिल्क पाउडर। ये हमारा three tablespoon milk powder है। हम दूध मावा यूज़ नहीं कर रहे, इसलिए यहाँ पे मिल्क पाउडर मैं थोड़ा सा यूज़ कर रही हूँ, उससे थोड़ा टेस्ट अच्छा आएगा बर्फी में। सारी चीज़ों को अच्छे से हमें भून लेना है। मैदा से हल्की खुशबू आने लगी है। अब हम यहाँ पे डाल देते हैं घी। थोड़ा सा हमने घी पहले डाला था, तो अब यहाँ पर इस स्टेज पर थोड़ा सा घी और डाल देंगे। तो ये मैंने टू टेबल स्पून यहाँ पे घी डाल दिया। वापस से हम मैदा को भून लेते हैं। अब हमें इसे करीबन दो मिनट और भूनना है क्योंकि इससे हल्की खुशबू आने लगी है। इसके बाद हम इसे एक बर्तन में रख लेंगे, वरना इसका कलर चेंज हो जाएगा अगर हम इसे ज़्यादा देर तक भूनेंगे।
इसीलिए इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आप इसका कलर चेंज ना होने दें और इसे कच्चा भी ना रहने दें, इसका कच्चापन निकल जाना चाहिए, उतना आप इसे भून लें। तो अच्छे से ये भुन गया है। अब हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं सूजी। तो सूजी ये हमारी थ्री टेबल स्पून है। सूजी लास्ट में ऐड करेंगे। सूजी से थोड़ी बर्फ़ी दानेदार बनेगी, इसीलिए मैं यहाँ पे सूजी ऐड कर रही हूँ। सूजी डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालनी तो आप मत डालिए, बिना सूजी के भी आप बना सकते हैं बर्फ़ी। लेकिन अगर आप सूजी डालते हैं तो थोड़ी बर्फ़ी दानेदार बनेगी। लास्ट में सूजी ऐड करेंगे बिल्कुल, क्योंकि सूजी बहुत जल्दी भुन जाती है। तो मैदा हमारा अच्छे से भुन गया है, इससे खुशबू आने लगी है और ये कच्चा भी नहीं बचा और इसका मैंने कलर भी नहीं चेंज होने दिया। अभी हम इसे एक बर्तन में रख लेते हैं और फ्लेम को बंद कर देते हैं। तो ये मैंने एक बर्तन में रख लिया। अब हम जल्दी से थाली को ग्रीस कर लेते हैं। बाद में हम चाशनी बनाएँगे बर्फ़ी के लिए। तो मैं यहाँ पे घी से ग्रीस कर रही हूँ। ये मैंने अच्छे से थाली ग्रीस कर ली। अभी इसे यहीं रखा रहने देते हैं, हम चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए वन टेबल स्पून घी डाल देंगे और उसमें इलायची डाल देंगे। इलायची मैं यहाँ पे कूट कर डाल रही हूँ। थोड़ा सा और घी फैला देंगे कढ़ाई में ताकि जो हम मिक्स डालें वो चिपके नहीं। अब इसमें डाल देंगे एक कप पानी। चीनी डाल देते हैं। तो ये हमारी डेढ़ कप चीनी है। दो कप मैदा मैंने यहाँ पर लिया था, तो इसीलिए हम यहाँ पे डेढ़ कप चीनी डाल देंगे। आप यहाँ पे चीनी का पाउडर भी यूज कर सकते हैं। अच्छे से हमें चीनी को घोल देना है। अब अब हमें इसमें उबाल आने देना है। तो ये आप देख सकते हैं उबाल आने लगा। अब हम चाशनी चेक कर लेते हैं। इसके लिए हमें एक तार वाली चाशनी बनानी है। तो अब ये हम चेक करके देख लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं एक तार बन रहा है। बस इतना ही हमें चाशनी को पकाना है। इसे पकाने में चार से पाँच मिनट लगे हैं। अब हम फ्लेम को लो कर लेते हैं और ये मैदा डाल देते हैं। लो फ्लेम करके ही हमें मिक्स कर देना अच्छे से। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसे ज़्यादा देर तक नहीं फ्लेम पर रखेंगे, इसकी जल्दी से हम बर्फ़ी सेट कर लेते हैं, वरना ये यहीं पर टाइट हो जाएगा तो सेट करने में दिक्कत आएगी। तो मिक्स को प्लेट में डाल देते हैं। अब इसे एक सा कर लेंगे। तो ये मैंने एक सा कर लिया, कहीं पर भी ऊपर नीचे नहीं है।
बिल्कुल एक सी हो गई है सेट। अब इसमें डाल देते हैं ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने यहाँ पे कुछ बादाम वगैरह चॉप कर लिए थे। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे डाल सकते हैं या फिर आप चाहें तो यहाँ पे चांदी का बरक भी लगा सकते हैं। थोड़ा सा प्रेस कर देते हैं ताकि ये निकले नहीं। हल्के से बिल्कुल प्रेस करेंगे वरना ये अंदर चले जाएंगे। तो अब हम बर्फ़ी को कट करते हैं। बर्फ़ी की कटिंग आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ के काट रही हूँ पीसेस और स्क्वायर शेप काट रही हूँ मैं यहाँ पे। आप चाहें तो डायमंड शेप भी कट कर सकते हैं। तो हमारी बर्फ़ी कट हो गई। अब हम इसके पीसेस निकालते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कितनी आसानी से सारे पीसेस निकल रहे हैं। बहुत ही बढ़िया बर्फ़ी सेट हुई है। थाली को अच्छे से ग्रीस करना बहुत ज़रूरी है, उससे पीस निकालने में बिल्कुल दिक्कत नहीं जाएगी, ना ही वो चिपकेंगे। तो ये कितने बढ़िया निकल रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो हमारी maida ki barfi बन गई। आप भी एक बार ये ज़रूर ट्राई करें, बिना मावा बिना खोया के ये बन जाएगी और ना ही हमें इसमें दूध की ज़रूरत पड़ी। ये मैं एक पीस आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ इसका टेक्सचर। ये आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया है और टेक्सचर भी बहुत अच्छा है। आप ये एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। और आप ये स्टोर करके भी रख सकते हैं, आप इन्हें फ्रिज में रखा रहने दें, आठ से दस दिन तक आप इन्हें एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी? अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबा दें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए गुड बाय।